हेलो फ्रेंड्स, welcome back, स्वागत है आप सभी का। तो इस चैनल पर हम आपको नेक्स्ट डे के लिए बताते हैं कि कौन सा डाटा आने वाला है और उसका क्या इंपैक्ट रहने वाला है फॉरेक्स करेंसी पेयर्स के ऊपर और साथ ही कमोडिटीज़ के ऊपर भी। तो यहाँ पर हम मंडे की बात करेंगे, मंडे यानी कि सेकेंड अक्टूबर 2023 की, और बहुत ही इंपॉर्टेंट डाटा आ रहा है दोस्तों। यहाँ पर मंडे को भी काफ़ी सारा डाटा आ रहा है, तो तैयार हो जाइए काफ़ी सारे डाटे के लिए यहाँ पर। तो सबसे पहला जो डाटा यहाँ पर आ रहा है वो यहाँ पर आ रहा है संडे को ही। संडे को कोई भी मार्केट यहाँ पर ओपन नहीं होगी, फॉरेक्स में जो है सारी की सारी मार्केट्स क्लोज होंगी, लेकिन उसके बावजूद भी यहाँ पर संडे को एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डाटा आ रहा है। और जो डाटा आ रहा है वो आ रहा है यहाँ पर संडे को, और वो आ रहा है सेवन ए एम पर, और इस, इसका इम्पैक्ट पड़ेगा यूएसडी सीएडी के ऊपर। आई एम सॉरी, यहाँ पर इम्पैक्ट जो पड़ेगा यूएसडी सीएनएच के ऊपर पड़ेगा, क्योंकि जो डाटा आ रहा है वो चाइना का डाटा आ रहा है और चाइना का यहाँ पर मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई का डाटा आ रहा है। और आप जानते ही हैं, मैं आप, अगर आप मेरी वीडियोस पहले से देखते आ रहे हैं तो चाइना का जो ये पीएमआई का डाटा आता है, मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई को, वो डायरेक्टली बताता है कि वहाँ की जो इंडस्ट्रीज़ हैं उनमें क्या ग्रोथ चल रही है, और ये बहुत बड़ा इम्पैक्ट यहाँ पर डाल सकता है यूएस ऑयल के ऊपर और साथ ही क्रूड ऑयल के ऊपर। लेकिन यूएस ऑयल और क्रूड ऑयल दोनों ही बंद होंगे संडे को, तो उसका इम्पैक्ट आपको मंडे को देखने को मिल सकता है और बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट यहाँ पर रहता है, हमेशा ही रहता है। पहले भी हमने जब भी ये डाटा देखा है तब पूरा दिन भर इसका इम्पैक्ट रहा है। तो संडे को आ रहा है, मंडे को कितना इम्पैक्ट रहेगा वो तो देखने वाला होगा, क्योंकि ऐसा इससे पहले हुआ नहीं कि संडे को आया हो और हम मंडे को देख रहे हो इम्पैक्ट क्या होगा। ऐसे तो जो वर्किंग डेज होते हैं उन्हीं में ही आता है, लेकिन इस बार संडे को आ रहा है, लेकिन मंडे को हो सकता है कि इम्पैक्ट देखने को मिले, तो इसके ऊपर आप ज़रूर नज़र रखिए मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई के चाइना के, क्योंकि नंबर वन इंपोर्टर है वर्ल्ड का चाइना क्रूड ऑयल का। तो क्रूड ऑयल के ऊपर डेफिनेटली इंपैक्ट पड़ता है। जब भी अगर मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई इनका आता है, अगर वो अच्छा आता है तो पॉजिटिव इंपैक्ट पड़ता है, बुरा आता है तो यहाँ पर नेगेटिव इंपैक्ट पड़ता है। यहाँ पर 51 पिछली बार था ये, और 51.2 होने की उम्मीद है, यहाँ पर बढ़ने की उम्मीद है, यहाँ पर ये फॉरकास्टेड है। तो अगर ये ऐसा ही आता है, यानी कि बढ़ा हुआ आता है, तो अच्छा इम्पैक्ट यहाँ पर यूएस ऑयल और क्रूड ऑयल के ऊपर हमें देखने को मिल सकता है। तो इसके ऊपर आप ज़रूर नज़र रखिए। साथ ही इसी टाइम सेवन ए एम पर ही सर्विस पीएमआई का भी डाटा आ रहा है इनका, लेकिन सर्विस पीएमआई के से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंस मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई रखता है यहाँ पर, जिसका इम्पैक्ट इन दोनों के ऊपर पड़ता है। तो इसके ऊपर हम नज़र रख सकते हैं। हम आपको अपडेशन जो है हमारे टेलीग्राम चैनल पर भी दे देंगे। अगर आपने हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से आप ज्वाइन कर सकते हैं। सेकंड जो डाटा यहाँ पर आ रहा है, अब मंडे को डाटा आ रहा है सारा, जो भी मैं आपको अब बताऊंगा, सिर्फ यही एक डाटा संडे को आ रहा था।
और अब जो डाटा आ रहा है वो 5:20 AM पर आ रहा है और उसका इम्पैक्ट पड़ेगा यूएसडी जेपीवाई के ऊपर, क्योंकि जापान का डाटा आ रहा है और बहुत सारी कंट्रीज़ का दोस्तों यहाँ पर पीएमआई का डाटा आ रहा है मंडे को। और पीएमआई का मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई जो है वो डायरेक्टली यहाँ पर इंडिकेट करता है कि वहाँ की जो कंपनीज़ हैं, वहाँ की जो इंडस्ट्रीज़ हैं, स्पेशली जो मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज़ हैं, उनकी ग्रोथ रेट क्या चल रही है। और अगर उनका ग्रोथ रेट अच्छा चल रहा हो और बहुत सारी वर्ल्ड की बहुत सारी कंपनीज कंट्रीज़ का यहाँ पर डाटा आ रहा है पीएमआई का, और ये सीधा सीधा इम्पैक्ट डालता है क्रूड ऑयल के ऊपर भी, क्योंकि अगर इंडस्ट्रीज़ ग्रो करेंगी वर्ल्ड की तो क्रूड ऑयल की डिमांड भी बढ़ेगी और उसकी वजह से क्रूड ऑयल और यूएस ऑयल दोनों के ऊपर इसका पॉजिटिव इम्पैक्ट पड़ेगा अगर पॉजिटिव आता है data most of the countries का। तो यहाँ पर हम देख लेते हैं कौन-कौन सी कंट्रीज का डाटा आता है, उनके पेयर्स पे भी इम्पैक्ट पड़ेगा और यूएस ऑयल और क्रूड ऑयल के ऊपर भी इम्पैक्ट पड़ेगा। तो यहाँ पर यूएसडी जेपीवाई का डाटा आ रहा है और जो डाटा है अगेन यहाँ पर मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई का ही डाटा आ रहा है। तो यहाँ पर जो जेपीवाई में यहाँ पर 520 एम पर डाटा आ रहा है वो अलग-अलग तरह का डाटा आ रहा है। यहाँ पर बिग मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज का आउटलुक इंडेक्स का डाटा आ रहा है और उसका जो डाटा है वो 9 था पिछली बार और इस बार ये 5 होने की उम्मीद है। जो इंडेक्स है वो घटने की उम्मीद है। अगर ये घटता है तो जापान के लिए अच्छा नहीं होगा, लेकिन यूएसडी उसके सामने मजबूत होगा और पेयर में यूएसडी मेजर है तो पूरा का पूरा पेयर ऊपर की ओर को मूव कर सकता है। और यहाँ पर उसी टाइम यहाँ पे जो स्मॉल मैन्युफैक्चरिंग इंडेक्स है उसका डाटा भी आना है और इसके अलावा काफ़ी सारे छोटे-छोटे डाटा 5:20 पर आने हैं जापान के। तो यहाँ पर आप 5:20 पर यूएसडी जेपीवाई के ऊपर ज़रूर नज़र रखिए और यहाँ पर आपको मूव देखने को मिल सकता है। और ये माइनस फाइव था और ये बढ़ने की उम्मीद है। तो यहाँ पर इसी तरीके से काफ़ी सारे डाटा हैं उनके ऊपर आप नज़र रख सकते हैं। और थर्ड जो डाटा यहाँ पर आना है वो आएगा 11:30 AM पर और जो डाटा आना है उसका इम्पैक्ट पड़ेगा जीबीपी यूएसडी के ऊपर, क्योंकि ब्रिटेन का डाटा आ रहा है और ब्रिटेन का नेशन वाइड एचपीआई का डाटा आ रहा है। तो एचपीआई का डाटा भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है और इसके ऊपर आप नज़र रख सकते हैं। माइनस ज़ीरो पॉइंट एट ये पिछली बार था, इस बार माइनस ज़ीरो पॉइंट फोर होने की उम्मीद है, यानी कि बढ़ने की उम्मीद है यहाँ पर। तो ये फॉरकास्टेड है, बढ़ा हुआ, और अगर ये एक्चुअल में भी ऐसा ही आता है तो जीबीपी यूएसडी ऊपर की ओर को मूव कर सकता है, नहीं तो यहाँ पर नीचे की ओर को गिर सकता है। नेक्स्ट डाटा यहाँ पर आ रहा है वो आ रहा है 11:45 AM पर और EURUSD के ऊपर इसका इम्पैक्ट पड़ेगा, क्योंकि जो डाटा आ रहा है वो स्पेन का डाटा आ रहा है, स्पेन का मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई का डाटा आ रहा है।
तो 11:45 पर इसके ऊपर आप नज़र रख सकते हैं। हम आपको हमारे जो टेलीग्राम चैनल है उसके ऊपर भी इसका अपडेशन दे देंगे। नेक्स्ट जो डाटा यहाँ पर आ रहा है वो यहाँ पर I am sorry, यहाँ पर जो है 11:45 पर नहीं 12:45 पर आ रहा था। और उसके बाद जो नेक्स्ट डाटा यहाँ पर आ रहा है वो डाटा आ रहा है 1:15 पीएम पर, और ये जो डाटा है वो इटली का डाटा आ रहा है। तो इटालियन मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई का डाटा आ रहा है और अगेन ये जो इम्पैक्ट डालेगा वो EURUSD के ऊपर ही डालेगा। तो ये भी आ रहा है। इसके अलावा 1:20 पीएम पर भी आ रहा है। अगेन ये, ये भी EURUSD के ऊपर इम्पैक्ट डालेगा क्योंकि यहाँ पर फ्रेंच, फ्रांस का डाटा आ रहा है और फ्रेंच मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई का डाटा आ रहा है। और एक बज के पच्चीस मिनट पर भी डाटा आ रहा है, वो अगेन EURUSD के ऊपर इम्पैक्ट डालेगा। और ये जो डाटा आ रहा है वो है जर्मनी का, जर्मन मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई का डाटा आ रहा है। और एक और डाटा फाइनल 1:30 पीएम पर आ रहा है और ये भी इम्पैक्ट डालेगा EURUSD के ऊपर और पूरे के पूरे यूरोप का मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई का डाटा आ रहा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 12:45 से शुरू हो जाएगा EUR के ऊपर इम्पैक्ट पड़ना। और यूरोपियन जो कंट्रीज़ हैं, काफ़ी सारी कंट्रीज़ हैं यहाँ पर, उनमें से यहाँ पे स्पेन का और फिर उसके बाद इटली का, उसके बाद फिर फ्रांस का, उसके बाद जर्मनी का और फिर उसके बाद पूरे के पूरे यूरोप का कंबाइंड डाटा यहाँ पर आना है। तो 12:45 से लेकर के 1:30 तक आपको यहाँ पर काफ़ी सारा यहाँ पर ये डाटा आता हुआ 10-15 मिनट के अंतराल पर और बाद में 5-5 मिनट के अंतराल पर आपको डाटा देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आप इसके ऊपर भी नज़र रखिए और इसका आपको मूव EURUSD में देखने को मिल सकता है। जो नेक्स्ट यहाँ पर डाटा आ रहा है वो 2 पीएम पर आ रहा है और इसका इम्पैक्ट पड़ेगा GBP USD के ऊपर और इसलिए पड़ेगा क्योंकि इनका भी यानी कि ब्रिटेन का भी आ रहा है डाटा और वो है इनका मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई का। तो आप देख सकते हैं कि कितनी सारी कंट्रीज़ का मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई का डाटा आ रहा है। यहाँ पर बहुत सारी कंट्रीज़ का डाटा आ रहा है मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई का और वो डेफिनेटली यहाँ पर क्रूड ऑयल के ऊपर भी इम्पैक्ट डालेगा क्योंकि इंडस्ट्रियल ग्रोथ को ये इंडिकेट करेगा। इसके बाद जो नेक्स्ट डाटा आ रहा है वो 2:30 पीएम पर आ रहा है और वो आ रहा है, वो भी इम्पैक्ट EURUSD के ऊपर डालेगा क्योंकि यहाँ पर यूरोप का जो अनएम्प्लॉयमेंट रेट है उसका डाटा आ रहा है और 6.4 ये पिछली बार था, 6.4 ही रहने की उम्मीद है। लेकिन यहाँ पर अगर ये इससे ज़्यादा आता है या कम आता है तो उसके हिसाब से यहाँ पर मूव हमें देखने को मिल सकते हैं। तो 2:30 पर आपको यहाँ पर इसके ऊपर भी नज़र रखनी चाहिए, EURUSD के ऊपर भी। इसके बाद जो नेक्स्ट डाटा आ रहा है वो आ रहा है काफ़ी इंपॉर्टेंट डाटा और वो आ रहा है 7 पीएम पर, एक डाटा आ रहा है और उसका इम्पैक्ट पड़ेगा यूएसडी सीएडी के ऊपर, यानी कि यूएसडी कैनेडियन डॉलर के ऊपर पड़ेगा। और यहाँ पर कनाडा का डाटा आ रहा है और कनाडा का भी मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई का डाटा आ रहा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कितना सारा डाटा है पीएमआई से रिलेटेड ही। तो यहाँ पर 48 पिछली बार था, इस बार फॉरकास्टेड तो नहीं है, लेकिन अगर इससे ज़्यादा आता है तो सीएडी के लिए तो अच्छा होगा, लेकिन मेजर यहाँ पर यूएसडी है तो उसके लिए ख़राब होगा और वो नीचे को जाएगा, पूरा पूरा पेयर नीचे को जाएगा अगर ये अगर ये कम आता है। लेकिन अगर ये 48 से ज़्यादा आता है तो उसके बाद यहाँ पर यहाँ पर जो है आई एम सॉरी, यहाँ पर मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ, अगर 48 से ज़्यादा आता है ये डाटा तो यहाँ पर यूएसडी सीएडी नीचे की ओर को जाएगा क्योंकि मेजर यहाँ पर यूएसडी है। और अगर यहाँ पर ये कम आता है डाटा तो उसकी वजह से यहाँ पर यूएसडी सीएडी ऊपर की ओर को मूव करेगा। नेक्स्ट डाटा यहाँ पर आएगा तो यहाँ पर 715 पर आना है और वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि यूनाइटेड स्टेट्स का डाटा है और उनका भी मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई का डाटा आ रहा है और ये बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट डालने वाला है। और ये जो था वो 47.9 था, 48.9 होने की उम्मीद है। अगर यहाँ का इंडस्ट्रियल ग्रोथ होता है तो डेफिनेटली यहाँ पर क्रूड ऑयल के ऊपर अच्छा इंपैक्ट पड़ने जा रहा है। मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई वो भी यूनाइटेड स्टेट्स का, मतलब पूरा डायरेक्टली ये बताएगा कि यूनाइटेड स्टेट्स की जो इंडस्ट्रीज़ हैं उनमें ग्रोथ हो रही है या नहीं हो रही। और डेफिनेटली यहाँ पर उसके बाद क्रूड ऑयल और यूएस ऑयल के ऊपर भी इम्पैक्ट पड़ने जा, जा, जा रहा है। डीएक्सवाई के ऊपर तो पड़ना ही है और उसके जस्ट अपोजिट इम्पैक्ट EURUSD के ऊपर पड़ना है। मैं आपको पिछले वीडियो में बता चुका हूँ, डीएक्सवाई में अगर ये इससे ज़्यादा आता है या 48.9 आता है या उससे ज़्यादा आता है तो डीएक्सवाई ऊपर को जाएगा, लेकिन उसके जस्ट अपोजिट EURUSD मूव करता है तो वो नीचे को जाएगा। और यहाँ पर जैसे कि मैंने आपको अभी, अभी बताया यूएस ऑयल भी ऊपर को जाएगा, क्रूड ऑयल भी ऊपर को जाएगा। और अगर यहाँ पर लेकिन ये 47 से कम आता है तो डीएक्सवाई नीचे को जाएगा, EURUSD ऊपर को जाएगा और क्रूड ऑयल और यूएस ऑयल भी नीचे को ही जाएंगे। तो यहाँ पर क्योंकि इंडस्ट्रीज का डाटा है, मैं आपको पहले बता चुका हूँ, कई केसेस में डीएक्सवाई के अपोजिट मूव करता है क्रूड ऑयल, लेकिन जब बात होती है इंडस्ट्रीज के डाटा की, कंपनीज की ग्रोथ की, तो उस केस में अगर कंपनीज की ग्रोथ अच्छी हो रही है तो डीएक्सवाई ऊपर को जाएगा और साथ ही क्रूड ऑयल भी ऊपर को जाएगा। तो यहाँ पर इसके ऊपर आप नज़र रखिए 715 पर, और 715 के जैसा ही डाटा एक और आ रहा है, वो आ रहा है 730 पर। तो 730 पर एक और डाटा आ रहा है, लेकिन और वो भी यूनाइटेड स्टेट्स का ही है, लेकिन कंपनी अलग है, मींस ऑर्गेनाइजेशन अलग है, जो कि यहाँ पर मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई का डाटा बताएगी, और वो है आईएसएम, आईएसएम मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई। तो यहाँ पर ये भी पीएमआई का डाटा ही बताएगी और ये पिछली बार 47.6 था और इस बार ये 47.8 होने की उम्मीद है।
और अगर यहाँ पर ये बढ़ता है तो अगेन यहाँ पर DXY के लिए अच्छा होगा, EURUSD नीचे हो जाएगा और यूएस ऑयल और क्रूड ऑयल ऊपर की ओर को जाएंगे। तो ये ISM मैन्युफैक्चरिंग PMI जो है वो इससे भी ज़्यादा इंपैक्ट डालता है। 7:15 पर जब ये डाटा आता है तो मूव अच्छा आने लग जाता है, लेकिन उसके बाद 7:30 तक थोड़ा सा ठंडा रहता है, लेकिन 7:30 के बाद बहुत बड़ा मूव हमें देखने को मिलता है। तो इसलिए आप 7:15 से लेकर के 7:30 तक इसके ऊपर ज़रूर नज़र रखिए। और नेक्स्ट भी डाटा आ रहा है, लेकिन नेक्स्ट डाटा के इससे पहले अगर आपने एक्सनेस पर अपना Forex Trading अकाउंट दोस्तों अभी तक ओपन नहीं करा है तो जल्दी से इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए और सबसे ऊपर आपको लिंक मिलेगा, उस पर क्लिक कर दीजिए और एक्सनेस का अकाउंट ओपन कर लीजिए। मल्टीपल कंट्रीज में यहाँ पर ये जो एक्सनेस है वो फैला हुआ है और बहुत ही बढ़िया प्लेटफॉर्म है, बहुत बढ़िया सर्विसेज हैं और विड्रॉ में आज तक मुझे कोई समस्या नहीं आई है और मैं पर्सनली इसका यूज़ करता हूँ, इसलिए मैं आपको भी रेकमेंड करता हूँ। तो इसलिए जल्दी से एक्सनेस का अकाउंट ओपन कर लीजिए और जिस टाइम ये डाटा आते हैं उस टाइम हम तो आपको बताते ही हैं, लेकिन Forex Trading अकाउंट एक्सनेस पर अगर आपका नहीं होगा तो आप इसका फ़ायदा नहीं उठा पाएंगे। तो जल्दी से अपना एक्सनेस पर अकाउंट ओपन कर लीजिए दोस्तों और बाकी प्लेटफॉर्म्स को छोड़िए, यहाँ पर एक्सनेस को यूज़ कीजिए, बहुत ही बढ़िया प्लेटफॉर्म है। और यहाँ पर बाकी प्लेटफॉर्म्स के अलावा यहाँ पर जो है और भी काफ़ी सारी फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करवाई जाती हैं। आप जब इसको यूज़ करोगे तब आप देखेंगे, तो आप ज़रूर इसका यूज़ कीजिए। और यहाँ पर अगर आपने हमारी वीडियो को अभी भी लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर दीजिए। नेक्स्ट डाटा यहाँ पे बता देता हूँ मैं आपको कि नेक्स्ट डाटा कौन सा आ रहा है। तो यहाँ पर जो नेक्स्ट डाटा आ रहा है वो आ रहा है 8:30 PM पर। और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए दोस्तों, शेयर भी कर दीजिए और साथ ही चैनल को अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो को जब आप लाइक करते हैं तो हमारा जो मोटिवेशन है वो और ज़्यादा इंक्रीज होता है। और साथ ही दोस्तों यहाँ पर आपके लिए दो स्ट्रैटेजीज भी बनाई हुई हैं, उनका लिंक आपको यहाँ पर मिल जाएगा। और यहाँ पर आपको लिंक एक्सनेस पर अकाउंट कैसे ओपन करते हैं, कैसे मनी ऐड करते हैं, विड्रॉ करते हैं, उसका लिंक भी यहाँ पर मिल जाएगा आपको आई बटन में। और साथ ही आपको वीवैप और EMA और 5 EMA ये स्ट्रैटेजीज, दो स्ट्रैटेजीज बनाई हुई हैं, आप उन स्ट्रैटेजीज को भी देखिए। 5 मिनट के टाइम फ्रेम की वो स्ट्रैटेजीज हैं और बहुत ही बढ़िया काम करती हैं वो स्ट्रैटेजीज, तो आप उन स्ट्रैटेजीज को ज़रूर देखिए और अपना सक्सेस रेट आपका ज़रूर बढ़ेगा उनकी हेल्प से। तो यहाँ पर 8:30 PM पर जो डाटा आ रहा है वो एक्चुअल में डाटा नहीं है, फेड के जो चेयरमैन हैं पॉवेल, उनकी स्पीच है। तो उनकी स्पीच में वो डॉविश स्टेटमेंट्स देते हैं, हॉकिश स्टेटमेंट्स देते हैं, तो उसका इम्पैक्ट हमें यहाँ पर देखने को मिल सकता है, उसका इम्पैक्ट हमें DXY में देखने को मिलेगा और जिस तरफ को DXY जाएगा उसके अपोजिट साइड EURUSD यहाँ पर मूव करेगा। तो इसके ऊपर 8:30 बजे आप ज़रूर नज़र रखिए, क्योंकि पॉवेल की स्पीच जो होती है वो डेफिनेटली इम्पैक्ट डालती है DXY के ऊपर। तो दोस्तों ये थी वीडियो जिसमें मैंने आपको बताया कि कौन सा डाटा आ रहा है और साथ ही क्या उसका इम्पैक्ट पड़ेगा, किसके ऊपर इम्पैक्ट पड़ेगा। काफ़ी सारा डाटा आ रहा है मंडे को, एक डाटा आ रहा है संडे को, तो आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर दीजिए और हम आपको वहाँ पे अपडेशन भी दे देंगे, किस तरफ को मूव जाएगा वो भी हम आपको बता देंगे। और साथ ही दोस्तों एक्सनेस पर अकाउंट ओपन करना ना भूलें, एक्सनेस पर जल्दी से अकाउंट ओपन कर लीजिए और साथ ही वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, till then have a nice day, good bye and stay safe.